ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, निर्धन को धन देने वाली, निसंतान को संतान देने वाली गाज माता का व्रत कब किया जाता है, गाज माता का डोरा कहाँ से लेकर बांधा जाता है, जब हम डोरा खोलते हैं तो इसके बाद इस डोरे का क्या किया जाता है, डोरा खोलते समय हमें क्या कहना चाहिए, गाज माता की व्रत कथा क्या है और हर व्रत कथा के बाद सुनी जाने वाली विनायक जी की, जिसे हम चुटक विनायक जी, गणेश जी की कथा कहते हैं, उस कथा को आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बस एक छोटा सा काम करना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। भगवान शिव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखते चलिए। दोस्तों, गाज माता का व्रत भादो माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि आनंद चतुर्दशी या किसी भी शुभ दिन पर किया जा सकता है। हिंदू मान्यता के अनुसार गाज माता का व्रत और पूजन करने से अन्न, धन और संतान की प्राप्ति होती है। इस व्रत को करने की कोई नियत तिथि नहीं होती। किसी भी शुभ दिन में भादो माह का कोई भी शुभ दिन देखकर आप ये लोग व्रत को कर सकते हैं। इस साल गाज माता का व्रत और पूजन 17 सितंबर 2023 रविवार के दिन आप कर सकते हैं, या जैसे कि हमने बताया भादो माह का कोई भी शुभ दिन आप अपनी इच्छा अनुसार चुनाव इसका कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं गाज माता का व्रत और पूजन विधि किस तरीके से करनी है। तो दोस्तों, भादो माह में जब आप किसी भी शुभ दिन पर इस व्रत को रखना चाहें तो इस दिन प्रातःकाल उठकर नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनकर पूजा के लिए दीवार पर घर की बड़ी बहू या पुत्र हो जिसको, वो बहू गाज का चित्र बनाती है। इसमें एक भील भीलनी और एक बच्चा भी बनाया जाता है। भील भीलनी के सिर पर टोकरियां बनाते हैं। कुछ परिवारों में मिट्टी से गाज बनाते हैं और उस पर जौ लगाए जाते हैं, तो कुछ परिवारों में कच्चे सूत के 3 धागे रखकर पूजा की जाती है। अधिकतर लोग अपने कुल देवी देवताओं की पूजा करते हैं, तो आपके परिवार में जो भी परंपरा है उस अनुसार ही आप अपने घर में इसकी पूजा कीजिए। इसके बाद जब आप पूजा करने बैठते हैं तो वहां पर आपको एक जल से भरा हुआ कलश रखना है। कुछ लोगों के यहाँ पर हलवा पूरी बनाई जाती है, तो कुछ परिवारों में गाज के व्रत में रोट का भोग लगाया जाता है। और जब जो स्त्री व्रत को करती है उसे व्रत में वो गाज रोटी खाने होते हैं। हाथ में चावल के दाने और दूब घास लेकर गाज माता की कहानी सुननी है। गाज की कहानी सुनने के बाद में आपको विनायक जी की कहानी सुननी है, जिसे चुटक विनायक की कथा कहा जाता है। इसके बाद जो जल आपने लिया है उस जल को आपको सूर्य भगवान को अर्पित करना है। गाज माता की पूजा में बहुत से लोगों के यहाँ गजरोट बनाए जाते हैं। एक औरत के हिसाब से 2 गजरोट रखे जाते हैं, एक गजरोट फीका और एक गजरोट मीठा। गजरोट जो होते हैं वो मीठे आटे के बनाए जाते हैं, जिन्हें एक थाली में रखकर पूजा के पास ही रखा जाता है। जितने भी गजरोट आपने बनाए हैं उन सबको इकट्ठा कर कर पूजा की थाली आपको अपने पास ही रखनी है। इसके बाद सभी पड़ोस की महिलाएं एक साथ कथा सुनती हैं। जब हम कथा सुनते हैं तो उस समय गाज को खोलकर अपने गजरोट के पास रखते हैं। गाज इस तरीके से खोला जाता है कि जो आपने दोनों गजरोट बनाए हैं उसमें से छोटे-छोटे से टुकड़े साड़ी के पल्लू में रखने होते हैं और उस पर जिस चीज़ से भी आप इनको खा रहे हैं, दही है या पंचामृत है, उसको लगा करके इनको साबुत निगला जाता है। ध्यान रखें, गाज को इन्हें जो आप शुरू के 2 निवाले निगलते हैं उन्हें दांतों से चबाया नहीं जाता। और जब हम इसको गाज को खोलते हैं तो कहते हैं गाज खोलू काहे पर, धन पर, दौलत पर, बच्चों पर, सुहाग पर, ससुराल पर। ऐसा महिलाएं एक दूसरे से मिलकर कहती हैं। जब इस गाज को खोलते हैं तो यही गाज को खोलना कहा जाता है।
अब बात आती है कि गाज का डोरा कहाँ से ले। तो आपके पड़ोस में कोई बामनी है या जो महिला व्रत रख रही है वो गाज बांध रही है तो आप उनसे गाज का डोरा ले सकते हैं। नहीं तो आप कच्चे सूत का तीन धागा आप खुद भी इसको बांध सकते हैं, इसको चूड़ी में बांध सकते हैं, मंगलसूत्र में बांध सकते हैं, अपने हाथ में बांध सकते हैं। और जब ये गाज खोली जाती है तो इस खुली हुई गाज को घर के बाहर गोबर में दबा सकते हैं या घर के अंदर दबा सकते हैं। और जो आपके गेहूं आपने पूजा के लिए रखे हैं उन्हें मिसरानी को दे सकते हैं। अगर आपके पास में गोबर नहीं है तो गमले में मिट्टी खोदकर, आपके घर में गमला होगा उसमें मिट्टी खोदकर उसमें आप अपनी इस गाज को दबा सकते हैं। और जो आपने मीठी मटरी बनाई है, जो गाजरोट बनाई है, उनको आपको व्रत में खाना होता है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं gaaj matakikahani क्या है, जिसके बिना व्रत की कथा अधूरी होती है। दोस्तों, कहानी सुनते समय इस चीज़ का जरूर ध्यान रखिए, अगर आप किसी दूसरे से कहानी सुन रहे हैं तो आपको बीच में हुंकार जरूर भरते रहना चाहिए, तभी कहानी पूरी मानी जाती है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं gaaj matakikahani। पुराने समय की बात है, एक नगर में राजा और रानी रहते थे। उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान ना होने के कारण राजा और रानी हमेशा दुखी रहते थे। महारानी गाज माता की भक्ति करती थी। एक दिन रानी जब गाज माता की भक्ति कर रही थी तो उन्होंने गाज माता से कहा, हे गाज माता, यदि मेरे गर्भ रहता है तो मैं आपके हलवा और पूरी की कढ़ाई करूंगी। गाज माता ने अपने भक्तों की बात सुनी और उन्हें पुत्र प्राप्ति का वरदान दिया। कुछ दिनों पश्चात महारानी के लड़का हुआ, लेकिन महारानी कढ़ाई करना भूल गई। ऐसा करने से गाज माता रुष्ट हो गई और गाज माता ने सोचा, महारानी ने तो मुझसे कहा था मैं तेरी हलवा और पूरी की कढ़ाई करूंगी, लेकिन महारानी भूल गई है। और एक दिन रानी का लड़का पालने में सोया हुआ था, तब गाज माता भयंकर गरजती हुई आई और महारानी के लड़के को उठाकर अपने साथ ले गई। बादली ने लड़के को जंगल में ले जाकर छोड़ दिया। उस तरफ से एक भील भीलनी जंगल से गुजर रहे थे। जब उन्होंने पालने में एक छोटे से बच्चे को सोते हुए देखा, भील भीलनी के पास कोई और बच्चा नहीं था, वो भी औलाद की चाहते थे, तो इसलिए बच्चे को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए और वो उस बच्चे को अपने साथ लेकर चले गए। उसी नगर में एक धोबी रहता था। वो धोबी राजा के भी कपड़े धोता था और भील भीलने के कपड़े भी धोता था। जब वह धोबी राजा के महल में गया तो उसने देखा कि वहां पर शोर मचा हुआ है कि गाज माता महारानी के बच्चे को उठाकर ले गई है। तब धोबी ने कहा कि आज उसने एक लड़के को भील भीलनी के घर पालने में सोते हुए देखा था, कहीं वही तो महारानी का लड़का नहीं है। जब उसने राजा को यह बात पता चली कि मेरा बेटा या कोई बच्चा भील भीलनी के घर पर है, तो उसने तुरंत भील भीलनी को बुलाया अपने महल में और भील भीलनी से पूछा कि तेरे घर में लड़का कहाँ से आया। तब भील भीलनी ने बताया कि मैं गाज माता का व्रत करता हूँ तो मुझे गाज माता ने बेटा दिया है, ये बच्चा हमें जंगल में मिला था। इस पर राजा और रानी को याद आया कि हमने गाज माता की कढ़ाई करने के लिए बोला था और हमने गाज माता की कढ़ाई नहीं की, इस कारण गाज माता ने हमसे हमारा बेटा ले लिया। तब महारानी ने कहा कि हे गाज माता, मेरा बेटा मुझे वापस कर दो, मैंने जितनी भी कढ़ाई के लिए कहा था मैं उसकी दुगनी कढ़ाई करूंगी। और गाज माता का खूब धूमधाम से उन्होंने उजमन किया। तब गाज माता ने प्रसन्न होकर उनका लड़का वापस ला दिया। भील भीलनी के यहाँ भी बहुत सी धन दौलत आ गई और एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति भी उनको हुई। इसके बाद से महाराज ने शहर में ढिंढोरा करवा दिया कि जब भी किसी के यहाँ लड़का होगा, शादी होगी तो गाज माता का आगमन किया जाएगा।
गाज माता ने जैसे रानी का लड़का दिया, भील भीलनी को धन दिया, पुत्र दिया, ऐसे ही गाज माता सबको देना। gaaj matakikahani कहने वाले को भी, gaaj matakikahani सुनने वाले को भी और हामी भरने वाले को भी और पूरे परिवार के सबके दुख दूर करना। आशा करती हूँ दोस्तों gaaj matakikahani आप सबको पसंद आई होगी। आप चलिए जान लेते हैं विनायक जी की कथा, जिसके बिना हर व्रत की कथा अधूरी होती है, क्योंकि हर व्रत की कथा के बाद विनायक जी की कथा सुनी जाती है और इस व्रत कथा को सुनने से पूर्ण लाभ प्राप्त होता है। साथ ही साथ भगवान गणेश की कृपा भी बनी रहती है। विनायक जी की और गाज माता की कई कथाएं हैं जो मैंने अपनी वीडियो में डाली हुई है, प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। इसके बाद आज मैं आपको तीसरी विनायक जी की कथा सुनाने जा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि आपने चुटक विनायक जी की इससे पहले एक या दो कथा सुनी है तो आप कहेंगे कि ये कथा नहीं है। चुटक विनायक जी की भगवान गणेश की कई कथाएं हैं, इसी तरीके से गाज माता की भी कई कथाएं हैं, तो आप मेरी वीडियो में जाकर उन कथाओं को सुन सकते हैं। चलिए जानते हैं विनायक जी की कथा। दो देवरानी और जेठानी थी। देवरानी के पास बहुत सा धन था, लेकिन जेठानी गरीब थी। जेठानी गणेश की बहुत आराधना करती थी और अपनी देवरानी के घर आटा पीसने जाती थी। जिस कपड़े से वो आटा छानती थी उस कपड़े को लेकर लाकर उसे पानी में घोलकर अपने पति को पिला देती थी। एक दिन देवरानी के लड़के ने देख लिया और अपनी माँ से बोला, माँ, ताई यहाँ से जो आटे का कपड़ा लेकर जाती है उसे ताऊ जी को घोलकर पिला देती है। देवरानी बात सुनकर बहुत गुस्सा हुई और जेठानी को बोली, मेरे घर का आटा छानने के बाद कपड़ा यहीं रखकर हाथ धोकर जाना। तो जेठानी ऐसा ही करने लगी। लेकिन जब वह घर जाती और पति बोलता कि मुझे आटा घोल कर पिला दो, मुझे भूख लगी है, जेठानी ने बोला, आज आटा छानने का कपड़ा देवरानी ने रख लिया। तब उसके पति गुस्से में आकर उसको मारने लगा और उस रात गणेश जी को वो याद करते करते सो गई। गणेश जी आए तो गणेश जी ने पूछा, क्यों सो रही हो, क्यों रो रही हो? वो बोली, मेरी देवरानी ने आटा छानने के कपड़ा लाकर मेरे पति को घोलकर मैं पिला देती थी, जो मैं कपड़ा देवरानी के यहाँ से लाती थी आटा छानने का, आज मेरी देवरानी ने उस कपड़े को नहीं दिया और मैं अपने पति को पिला नहीं सकी, इसलिए मेरे पति ने मुझे मारा। तब गणेश जी ने कहा, घर घर से तिलकुट खाकर आया हूँ, इसलिए मुझे सोच जाना है, कहाँ पर जाऊँ? उसने कहा, महाराज बहुत जगह पड़ी है, कहीं पर भी चले जाओ। गणेश जी सोच करके वहां से चले गए। थोड़ी देर बाद जब जेठानी उठी तो उसने देखा सारा घर तो उसका हीरे मोती से भरा पड़ा है और वो धन को इकट्ठा करने में लग गई और देवरानी के घर पर उसे जाने में देर हो गई। तब देवरानी ने अपने लड़के को भेजा। उसने कहा, जा जाकर देख तेरी ताई क्यों नहीं आई। लड़के ने आकर देखा तो ताई के घर में बहुत सारा धन था और उसने जल्दी से जाकर अपनी माँ को ये बात बताई। देवरानी दौड़ी दौड़ी अपनी जेठानी के पास आई और पूछा कि जेठानी जी, इतना धन तुम्हें कहाँ से आया? तब जेठानी ने सारी बात बता दी। इतना सुनकर देवरानी के मन में लालच आ गया और अपने पति से बोली कि मुझे भी तुम लकड़ी से मारो। जेठानी के पति ने उसे लकड़ी से मारा था और उसके घर में बहुत सारा धन हो गया, हीरे जवाहरात से उसका घर भर गया। और जब आप मुझे मारोगे तब मेरा घर भी हीरे जवाहरात से भर जाएगा। तब देवरानी के पति ने कहा, तू धन की भूखी क्यों मार खाती है? लेकिन वो नहीं मानी और पति ने उसे खूब मारा। मकान खाली करके गणेश जी का नाम लेकर सो गई और बोले, जब गणेश जी आए तो गणेश जी ने कहा, मैं घर घर से तिलकुट खाकर आया हूँ, मुझे सोच जाना है कहाँ पर जाऊँ। तब वह बोली, महाराज मेरे घर तो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा मकान है, कहीं पर भी चले जाओ। गणेश जी सोचकर वहां से अंतर्ध्यान हो गए। थोड़ी देर बाद जब वह उठकर देखा तो उसने देखा उसके सारे घर में कूड़ा कचरा भरा हुआ था। ये देखकर वह बोली, महाराज आपने तो मेरे साथ धोखा किया, कपट किया, जेठानी को आपने इतना सारा धन दिया और मुझे कूड़ा करकट दिया, ऐसा क्यों? गणेश जी वहां आए और बोले, तू धन की भूखी मार खाई और वो धर्म की भूखी मार खाई। देवरानी बोली, महाराज ये सब कूड़ा कचरा समेटो, मुझे तो धन चाहिए। तब गणेश जी ने कहा, तेरे पास जितना धन है उसमें से अपना आधा जेठानी को दे दे तो ये सब कूड़ा कचरा मैं समेट लूंगा। देवरानी ने जब अपने धन में से आधा धन जेठानी को दिया तब गणेश जी ने अपनी सारी माया समेटी। तो हे गजानन गणेश जी महाराज, जैसा आपने देवरानी को दिया वैसा किसी को मत देना और जैसा जेठानी को दिया वैसा सबको देना। विनायक जी की कहानी सुनने वाले को भी, कहने वाले को भी और ओंकार भरने वाले को भी और पूरे परिवार को देना। तो बोलो गजानन गणेश महाराज की जय, विनायक जी की जय, चुटक विनायक जी की जय। दोस्तों इस तरीके से कहानी कहकर कहानी को समाप्त किया जाता है। साथ ही साथ कहानी सुनते समय हुंकार जरूर भरते रहिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ gaaj Mata vrat katha आप सबको पसंद आई होगी, विनायक जी की कथा आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों जब आप गाज माता का व्रत करते हैं तो जैसा आपके परिवार में होता है रीति रिवाज के अनुसार, अपनी परंपरा के अनुसार ही इस व्रत को करें। कहीं कहीं पर गाज माता के इसमें सवा सेर के रोट बनाए जाते हैं, एक औरत के हिसाब से दो रोट बनाए जाते हैं और कहीं कहीं पर हलवा पूरी बनाए जाते हैं। तो जैसे भी आपकी यहाँ परंपरा है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करना ना भूलें।